क्वेशन नमबर 6 पहले इस एक्वेशन को भी हम लोग रियरेंज करके लिखेंगे क्योंकि constant part left side में दियावा है तो हम लिखते हैं 2x-y equal to minus 3 and 3x-7y equal to minus 10 और इसको नाम दे देती equation 1 यह हो गया equation 2 अब क्या करेंगे हम suppose y को eliminate करना चाहते है तो दोनों को सेम बनाना होगा तो यहां पर 1 y है यहां पर 7 y है तुम दोनों को 7 बना सकते हैं उसके लिए इस equation को तो हम 7 से multiply कर देंगे और इसको कुछ भी करने का जरूरत नहीं है तो हम लिख लेंगे into 1 into 1 मतलब as it से लिख लिए तो भी ठीक नहीं लिके तो भी कोई फरक नहीं पड़ता है लिख के लिखा देंगे तो equation 1 क्या हो गया 2x into 7 यह हो गया 14x minus 7y equal to minus 21 और यह as it is रहेगा 3x minus 7y equal to minus 10 यह equation change हो गया equation 1 इसको नाम दे देंगे equation number 3 और equation 2 में कोई change नहीं है तो यह as it is रहेगा equation 2 इसके बाद हम क्या करेंगे दोनों equation को add की subtract तो दोनों का जिस हमको y को eliminate कर रहे है और यहाँ पर y का sign क्या है same तो हम रहें क्या करेंगे subtract subtract करने से sign change हो जाता है minus यह हो गया plus यह हो गया plus तो minus 7y and plus 7y यह cancel हो गया and 14x minus 3x यह आगया 11x और minus 21 plus 10 यह आगया minus 11 तो x equal to minus 11 upon 11 तो cut के आ जाएगा equal to minus 1 तो x का value आगया minus 1 अब x का value को हम रहें किसी भी equation में तो 2x minus y equal to minus 3 यह first equation तो 2 into minus 1 minus y equal to minus 3 minus 2 minus y equal to minus 3 minus 2 minus y equal to minus 3 minus y equal to यह 2 इदर आके plus हो जाएगा minus 3 plus 2 यह हो गया minus 1 और y minus minus cancel हो जाएगा दोनों साइट से तो y equal to 1 तो x का value आगया minus 1 and y का value हो गया 1 झाल